Hello guys, welcome back to Heria Gaming. तो भाई क्या आप लोग भी मेरी तरह घंटों तक प्रैक्टिस करते हो ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर, और भाई घंटों तक प्रैक्टिस करने के बावजूद भी आपका जो एम नहीं सुधर रहा है और सेम रिजल्ट आ रहे हैं जैसा कि ये, तो डेफिनेटली गाइज ऐसा सबके साथ होता है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो भाई लोग आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हो। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत ही कमाल की टिप्स एंड ट्रिक्स लेके आया हूँ। 2 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको बता दूंगा कि आप कैसे अपना गेम प्ले को इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे अपना एम सुधार सकते हैं, कैसे अपना क्लोज रेंज, कैसे अपना हिप फायर, सब कुछ बताऊंगा भाई। तो अगर भाई चैनल पर पहली बार आए हो तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना भी मत भूलना। तो चलिए फटाफट बात कर लेते हैं टिप्स एंड ट्रिक्स की। तो भाई मेरे को पता है ट्रेनिंग ग्राउंड में आके बंदे दे जिगल दे जिगल बहुत बहुत प्रैक्टिस करते हैं भाई, फिर भी उनका गेम प्ले इंप्रूव नहीं हो रहा है, हेडशॉट कनेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो भाई इसका मेन रीज़न क्या है आपको पता है? क्योंकि भाई हम लोग ये जो चीज़ें अपन जो करते हैं ट्रेनिंग ग्राउंड के अंदर, उनको रियल गेम के अंदर फाइट के अंदर जब अपन एंगेज करते हैं 1v1 या किसी स्क्वाड के साथ अपन जब फाइट लेते हैं तो भाई इन चीज़ों को अपन याद नहीं रख पाते, उनको अपन इम्प्लीमेंट नहीं कर पाते हैं। इस वजह से भाई ये अपने साथ ही ऐसा होता है। तो भाई आपको 1 बाय 1 इन चीज़ों की प्रैक्टिस करनी होगी। तो सबसे पहले भाई आपका एम अच्छा होना चाहिए। जितना बढ़िया आपका एम रहेगा भाई उतना जल्दी आप सामने वाले को नॉक कर पाओगे, गिरा पाओगे। तो भाई सबसे पहले आपको अपनी एम की प्रैक्टिस करनी है, उसके बाद जिगल की प्रैक्टिस करनी है। तो इस तरीके से भाई आप अपना एम जो है वो ट्रांसफ़र करके इस तरीके से आप एम की प्रैक्टिस कर सकते हो। जितना एक्यूरेसी के साथ भाई आपको प्रैक्टिस करनी है। और भाई जब भी आप बंदे के साथ फाइट कर रहे हो तो भाई डिस्टेंस के अकॉर्डिंग अपने को अपना क्रॉस एयर रखना है। मान लीजिए बंदा आपसे 10 to 20 metre दूर है और आपको हिप फायर वाली फाइट लेनी है, तो भाई आपका जो क्रॉस एयर है वो ऊपर होना चाहिए और आपको लॉन्ग जिगल देना होता है। जितना ज़्यादा आप दूर होगे उतना ही ऊपर आपको क्रॉस एयर रखना पड़ेगा, तभी आपके जो हेडशॉट है वो कनेक्ट हो पाएंगे। अगर आप बंदे के और पास में हैं तो भाई आपको शॉर्ट जिगल देना है और एक आध क्राउच भी मार सकते हो, बट ज़्यादा क्राउच स्पैम नहीं करना है। अब भाई लोग आपने सारी ट्रेनिंग कर ली, सारी प्रैक्टिस कर ली, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है? तो भाई जब भी आप 1v1 TDM करो या कोई भी फाइट एंगेज करो तो भाई आपको आपके दिमाग के अंदर बिठा के रखना पड़ेगा, बार बार आपको याद दिलाना पड़ेगा अपने दिमाग को कि भाई अपने मेरे को मेरा जो है वो हिप फायर है वो अच्छा रखना है, लॉन्ग जिगल देना है, कब लॉन्ग जिगल देना है, कब शॉर्ट जिगल देना है, कहाँ पे मेरा क्रॉस एयर रखना है। तो भाई ये सारी चीज़ें अपने दिमाग में बैठा के रखनी पड़ेगी, तभी भाई गेम इंप्रूव हो पाएगा, वरना सेम रिजल्ट रहेंगे भाई। एम पे भी फोकस करना है और अपने जिगल पे भी फोकस करना है। ऐसे प्रॉपर जिगल देना है भाई, ऐसे राउंड राउंड ऐसे घुमा के नहीं। जितना आपका जिगल प्रॉपर रहेगा उतना ही ज़्यादा आप मूव करोगे अच्छा से और भाई बंदे को कंफ्यूज कर पाओगे और ईजिली 1v1 आप फाइट को जीत सकते हो।